Hello friends, welcome to RK biology tutorial. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे CONDENSATION POLYMERS और हमने बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स कर दिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो प्लीज़ उसे देख लीजिए। इसमें हम देखेंगे CONDENSATION POLYMERS की जो एग्जाम्पल्स हैं, उसके मोनोमर्स हैं, ठीक है। और CONDENSATION POLYMERS होते कौन से हैं? ऐसी पॉलीमर्स जिनमें से बाय प्रोडक्ट मिलता है, ठीक है। ठीक है, जब उन क्या होती है, रिएक्शंस होती है तो क्या मिलता है? By product. By product water molecule भी हो सकता है और अदर गैसेस भी हो सकती हैं, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो जिनमें बायो प्रोडक्ट मिले उनको हम क्या बोलते हैं? CONDENSATION POLYMERS. इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स हैं, चलिए उनको देखते हैं। फर्स्ट एग्जांपल किसकी आती है? टेरलिन की। टेरलिन आपको याद रखना है। टेरलिन को और क्या बोलते हैं हम? डेक्रॉन। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, टेरलिन को क्या बोलते हैं? डेक्रॉन बोलते हैं। जब इसकी रिएक्शन करवाते हैं हम किसमें, किसमें करवाते हैं? टेरलिन की प्रिपरेशन कैसे करते हैं हम? In the presence of zinc acetate, ठीक है, और एंटीमनी ट्राइऑक्स-, ट्राइऑक्साइड की प्रेजेंस में हम करते हैं, ठीक है। तो मोनोमर्स कौन से होते हैं जो रिएक्ट करते हैं? यहाँ पे इथिलीन ग्लाइकोल लिखा है, ध्यान से देखिए, इथिलीन ग्लाइकोल जिसको हम क्या बोलते हैं? इथेन वन टू डायोल, ठीक है। और टर्पथैलिक एसिड, टर्पथैलिक एसिड की बात कर रहे हैं, हमें याद रखना है कौन सा एसिड होता है terephthalic acid? Benzene one four dicarboxylic acid, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यूजेस इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है जो जितने इनके मोनोमर्स इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये आपको याद रखना है कौन कौन सा, इथिलीन ग्लाइकोल और टर्पथैलिक एसिड। किसका मोनोमर्स हैं? डेक्रॉन के, और डेक्रॉन को और क्या बोलते हैं? टेरलिन बोलते हैं, ठीक है। सेकंड एग्जांपल किसकी आती है? ग्लिप्टल की। ग्लिप्टल को और हम क्या बोलते हैं? एल्काइल रेजिन। और एल्काइल रेजिन की फॉर्मेशन कैसे होती है, ठीक है। तो अगर हम देखें तो इसमें भी मोनोमर्स की बात करें तो क्या है? इथिलीन ग्लाइकोल और इसमें पथैलिक एसिड है, ठीक है, थैलिक एसिड है, ठीक है, टर्पथैलिक एसिड नहीं है। यहाँ पे क्या है? वन टू डाइकार्बोक्सिलिक एसिड है, ध्यान से देखिए, वन टू डाइकार्बोक्सिलिक एसिड, इसी को हम क्या बोलते हैं? थैलिक एसिड। और सेकंड मोनोमर्स कौन सा है? इथिलीन ग्लाइकोल। और इससे जो प्रोडक्ट बनता है वो कौन सा होता है? ग्लिप्टल, जिसको हम क्या बोलते हैं? एल्काइल रेजिन। ये आपको याद रखना है। उसके बाद इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल किसकी आती है? नाइलन सिक्स की। इसमें आपको याद क्या रखना है कि नाइलन सिक्स को क्या बोलते हैं? परलॉन भी बोलते हैं, ठीक है। इसमें सिर्फ एक ही मोनोमर है जिसकी हम क्या करते हैं? कंडेंसेशन करवाते हैं, वो क्या है? कैप्रोलैक्टम। मोस्ट इंपॉर्टेंट है कैप्रोलैक्टम। और यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे अमाइड लिंकेज है, ठीक है, यहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप था और यहाँ पे अमाइड ग्रुप था, ठीक है। इनमें जो लिंक बना है वो, या, वो आपको याद रखना है, ठीक है। तो नाइलन सिक्स आपको याद रखना है, कैप्रोलैक्टम इसका मोनोमर है, ठीक है, CONDENSATION POLYMER की एग्जांपल है। उसके बाद बात किसकी करें हम? नाइलन सिक्स सिक्स की। नाइलन सिक्स सिक्स, तो इसमें आपको याद रखना है, क्या याद रखना है? एडिपिक एसिड। एडिपिक एसिड में अगर आपको पूछें कि उसका फार्मूला क्या है, तो फार्मूला क्या है उसका, अगर आप ध्यान से देखें तो C H two whole four tetramethylene dicarboxylic acid ठीक है। टेट्रामिथिलीन डाइकार्बोक्सिलिक एसिड क्या है हमारा? एडिपिक एसिड यहाँ पे C H two whole four और दो क्या है? कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप है। और सेकंड कौन सा हमारे पास? हेक्सामिथिलीन डायामाइन हेक्सामिथिलीन डायामाइन जब इनकी दोनों की रिएक्शन करवाते हैं तो क्या बनता है? नाइलन सिक्स सिक्स ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब जो एग्ज़ाम्पल है किसकी है वो? चलिए देखते हैं। अब जो एग्जांपल आती है वो किसकी आती है? बेकलाइट की आती है। तो बेकलाइट जो है वो क्या है? CONDENSATION POLYMER है। वो आपको याद रखना है। CONDENSATION POLYMER है और इसको हमें याद रखना है किस, इसका मोनोमर कौन कौन से हैं? फॉर्मल्डिहाइड और फिनोल, ठीक है। इसकी आपको रिएक्शन याद रखनी है, ठीक है। तो इसकी रिएक्शन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल क्या बनता है? नोवालैक बनता है। नोवालैक की अगर हम क्या करेंगे, ज़्यादा क्या करेंगे, उसमें फिनोल डालेंगे, जो भी रिएक्शन है वो देख लीजिएगा, ठीक है। तो उसके बाद क्या बनता है? बेकलाइट बनता है। और बेकलाइट किस लिए यूज़ करते हैं हम? Protective coating and electrical fitting के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। ये आपको याद रखना है। उसके बाद कौन सा पॉलीमर आता है? Urea formaldehyde resin. Urea formaldehyde resin नाम से ही पता चल रहा है किसका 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 ये पॉलीमर है, यूरिया और फॉर्मल्डिहाइड का, ये आपको याद रखना है। Use for making for making unbreakable cups and laminated sheets, ये आपको याद रखना है। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट क्या है हमारा, मेलामाइन फॉर्मल्डिहाइड रेजिन, जिसको हम क्या बोलते हैं? मेलामेक बोलते हैं, ठीक है। मेलामेक मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। मेलामाइन का फॉर्मूला क्या होता है? C three N six H six, ये आपको याद रखना है। इसका स्ट्रक्चर देख लीजिए यहाँ पे, और साथ में सेकंड मोनोमर कौन सा है? फॉर्मल्डिहाइड, ये आपको याद रखना ही रखना है। उसके बाद एग्जांपल आती है केवलार की। केवलार क्या होता है? बेसिकली टर्पथैलिक एसिड होता है और वन फोर डाई अमाइनो बेंजीन होता है, ठीक है। बेंजीन के ऊपर अमाइनो ग्रुप लगा दिए एन एच टू, ठीक है, एन एच टू ग्रुप लगा दिए वन और फोर्थ पोजीशन पे, उससे जो बनता है उसको क्या बोलते हैं? केवलार बोलते हैं। बट ये आपको नहीं देंगे एग्जाम में, आपको सिर्फ क्या देंगे? मेलामाइन फॉर्मल्डिहाइड रेजिन पूछ सकते हैं, यूरिया फॉर्मल्डिहाइड रेजिन पूछ सकते हैं, ठीक है। केवलार आपको याद रखना है, ठीक है। और बेकलाइट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और नाइलन सिक्स सिक्स इसके आपको याद रखना है मोनोमर्स, और नाइलन सिक्स हमने आपको बता दिया इसको क्या बोलते हैं? परलन बोलते हैं। और टर्लिन और क्या बोलते हैं टर्लिन को? डेक्रॉन बोलते हैं। और ग्लिप्टल को और क्या बोलते हैं? अल्काइल रेजिन। इनके आपको मोनोमर याद रखने ही रखने हैं। I hope आपको समझ आ गया होगा। अगर आपको समझ आया प्लीज वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you.